जय हिंद दोस्तों, पिछले कुछ समय से TOP 5 MIX QUESTIONS का जो सीरीज चल रहा था उसका वीडियो कंटिन्यू नहीं हो पाया था। फीवर होने के कारण और अव्यवस्थित दिनचर्या होने के कारण वीडियो नहीं आ पाया। इस बीच बिहार चुनाव का भी नोटिफिकेशन जारी हो गया है, तो उससे लेकर के जो नेक्स्ट एग्ज़ाम जो बिहार सीडीपीओ और बिहार दरोगा का जो एग्ज़ाम होने वाला था, लगता है कि इन दोनों एग्ज़ामों के डेटों में परिवर्तन देखने को मिलेगा। बिहार सीडीपीओ का जो एग्ज़ाम थर्टी फर्स्ट अक्टूबर और बिहार दरोगा का जो एग्ज़ाम था वो पाँच दिसंबर को पहले से निर्धारित किया गया था, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि चुनाव को लेकर के इन दोनों एग्ज़ामों के में कुछ एक दो महीना आगे पीछे लगभग जनवरी के समय ये एग्ज़ाम जा सकता है। तो अभी ऐसे में हमारे पास काफ़ी बढ़िया गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, काफ़ी अच्छा समय है कि हम BPSC सड़सठवीं और बिहार सीडीपीओ और बिहार एसआई का तैयारी अच्छा से कर सकते हैं। तो अब से जो मेरा TOP 5 MIX QUESTIONS होगा वो क्वेश्चन का थोड़ा पैटर्न जो होगा वो थोड़ा चेंज होगा, थोड़ा हार्ड क्वेश्चन होगा। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से पहले देखिएगा, पहले जो भी क्वेश्चन होगा वो सब क्वेश्चन को आप खुद से सॉल्व करने के पाँच छः सेकंड का समय, तीस सेकंड का समय दे करके देख सकते हैं आप कि इसका क्या राइट आंसर होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं या आप कहीं और दूसरे जगह लिख करके मिलान कर सकते हैं कि आपका कितना क्वेश्चन सही हो रहा है। तो चलिए देखते हैं आज का प्रश्न नंबर वन। क्वेश्चन वन कह रहा है कि राज्यपाल के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। राज्यपाल के संदर्भ में कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन मेरा वन कह रहा है कि राज्यपाल का वेतन राज्य की संचित निधि पर भारित होता है। और क्वेश्चन सेकेंड स्टेटमेंट में कह रहा है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राज्यपाल मुख्यमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति शासन लगाने की सलाह सिफारिश करता है। तो कह रहा है कि उपर्युक्त कथनों में से कौन सा कथन जो है ये सत्य है? न तो एक नहीं दो, केवल एक, एक और दो दोनों और केवल दो। तो इसमें से हमें देखना है कि कौन सा कथन सत्य नहीं है। क्वेश्चन हमें ये देखना है कि सत्य है या नहीं है। हमें ये पूछा जा रहा है कि यहाँ से इसमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो इसमें देखिए राज को कथन वन मेरा कह रहा है कि राज्यपाल का वेतन राज्य की संचित निधि पर, राज्य की संचित निधि पर भारित होता है। तो ये तो एकदम सही कह रहा है कि राज्यपाल का जो वेतन होता है वो राज्य की संचित निधि पर ही भारित होता है। लेकिन कथन मेरा जो सेकेंड कह रहा है कि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राज्यपाल मुख्यमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश करता है, जबकि ऐसा तो कहीं नहीं है कि मुख्यमंत्री की सिफारिश पर तो इसमें राज्यपाल मुख्यमंत्री की सिफारिश पर नहीं होता, राज्यपाल सिफारिश करता है किसको? राष्ट्रपति को। तब जाकर के राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन मेरा आगे है, क्वेश्चन नंबर दो कह रहा है केंद्र सरकार द्वारा चलाई जाने वाली परियोजनाओं के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। तो ये भी क्वेश्चन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो इसका जो ऑप्शन है मेरे पास, कथन इसमें एक कह रहा है कि केंद्र प्रायोजित योजनाएं पूरी तरह हंड्रेड परसेंट से केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित होती है। कथन दो कह रहा है कोर ऑफ द स्कीम केंद्र प्रायोजित योजनाओं का हिस्सा है। ठीक है, देखेंगे आगे, देखेंगे इस पर डिस्कस करेंगे सही है या गलत। कथन तीन कह रहा है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना एक केंद्र प्रायोजित योजना है। तो हमें इसमें से देखना है कि इसमें से कौन सा कथन जो है वो कथन सही है। ऑप्शन मेरे पास है केवल एक और दो, ऑप्शन बी है केवल दो और तीन, ऑप्शन सी है मेरा केवल एक और तीन, और ऑप्शन डी है एक दो और तीन, यानी कि तीनों कथन जो है वो सही है। तो चलिए हम इसके पहले कथन पर देखते हैं कि कहाँ से क्या होने वाला है। तो केंद्र प्रायोजित योजनाएं पूरी तरह हंड्रेड परसेंट जो कह रहा है कि केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित होती है, क्या यह कथन सही है कि हंड्रेड परसेंट केंद्र सरकार वित्त पोषित होती है केंद्र द्वारा ही? ये गलत है, क्योंकि इसमें कुछ जो हिस्सा होता है वो राज्य सरकार का भी होता है। तो यहाँ जो दे दिया है मेरा केंद्र प्रायोजित जो दिया हुआ है, अगर प्रायोजित के जगह अगर यहाँ मेरा क्षेत्रक रहता तो पूरी तरह ये केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित होती है। क्षेत्रक अगर रह जाता प्रायोजित के जगह तो ये ऑप्शन सही हो सकता था, लेकिन यहाँ केंद्रीय प्रायोजित या केंद्र प्रायोजित है तो ये हंड्रेड परसेंट केंद्र सरकार द्वारा नहीं होती है। ऑप्शन सेकेंड कह रहा है core of the core scheme केंद्र प्रायोजित योजनाओं का हिस्सा है, एकदम राइट है। और प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना एक केंद्र प्रायोजित योजना है, ये भी सही है। यानी कि इस हिसाब से मेरा दो और तीन कथन सही है, तो केवल बी और बी ऑप्शन हो जाएगा, केवल दो और तीन मेरा राइट आंसर है। क्वेश्चन तीन कह रहा है देश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोजेक्ट कहाँ स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन मेरे पास है दिल्ली, लद्दाख, तेलंगाना, राजस्थान। तो देश का पहला जो ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोजेक्ट स्थापित किया जा रहा है वो लद्दाख में किया जा रहा है। एनटीपीसी की सहायक जो कंपनी है NTPC REL renewable energy limited जो है, इसके द्वारा लद्दाख में इसको स्थापित किया जाएगा। क्वेश्चन चार है, Punjab Sona and Punjab Kesar are varieties of what. तो यहाँ क्वेश्चन कर रहा है कि पंजाब सोना और पंजाब केसर ये किसकी दो वेराइटी है, गेहूं की, टोमेटो की, ब्रिंजल की या मैंगो की। तो इसका जो राइट आंसर है वो टोमेटो की है। यहाँ वीट पर कन्फ्यूजन मत होइएगा, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन में गलती होने की संभावना अधिक रहती है, क्योंकि हम सोचते हैं कि पंजाब में गेहूं का उत्पादन अधिक होता है तो इसलिए हम सोचेंगे कि पंजाब सोना एंड पंजाब केसर, इसके लिए इसमें गेहूं लगाएंगे, लेकिन ये जो टोमेटो की है, ऐसा क्वेश्चन में गलती ना हो इसलिए ऐसा क्वेश्चन को हम सम्मिलित किए हैं। क्वेश्चन आगे कह रहा है कि प्रधानमंत्री गरीब प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इस योजना के तहत प्रति व्यक्ति प्रति माह पाँच किलो खाद्यान्न केवल एक रुपये में आवंटित किया जाएगा। यह कथन दो है, यह आवंटन एन एफ एस ए खाद्यान्न के अतिरिक्त होगा। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन मेरा सत्य है, यहाँ ये देखना है। इसमें से कौन सा कथन कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना ये किस समय शुरू किया गया हुआ था, तो कोविड नाइन्टीन के समय इसको शुरू किया गया हुआ था। इसे 80 करोड़ परिवार को लाभ मिलेगा, ठीक है। तो इसमें क्या था कि प्रति व्यक्ति जो अनाज मिल रहा है, पाँच किलो जो अनाज मिल रहा था वो तो मिलेगा ही, लेकिन इसके अतिरिक्त पाँच के जी और जो अनाज मिलेगा वो फ्री में मिलेगा, ठीक है। वो अनाज जो होगा फ्री में होगा, और इसके साथ एक के जी दाल भी मिल रहा था। और यह आवंटन एन एफ एस ए खाद्यान्न के अतिरिक्त होगा। तो जो दाल मेरा मिल रहा था वो एन एफ एस ए के, के तहत ही मिल रहा था। तो इसमें मेरा जो होता है एन एन एफ एस ए के तहत दाल मिल रहा था, तो ये क्या होता है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत ही मिल रहा था। तो इसमें से जो है अतिरिक्त होगा। तो कौन सा कथन पूछ रहा है सत्य है, तो कथन मेरा यह आवंटन एन एफ एस के अतिरिक्त होगा, अतिरिक्त होगा नहीं, इसके सम्मिलित है, तो ये भी गलत हो गया, और ये, ये कथन वन भी मेरा गलत हो गया। तो दोनों कथन मेरा ये गलत हो गया। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो मेरा डी होगा कि कोई नहीं, ठीक है। एक होमवर्क का क्वेश्चन है आप सबके लिए, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया? ऑप्शन ए है मेरा पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी, सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी और सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, धन्यवाद।